Hi everyone, welcome to my world of flowers and secret. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज की हमारी नई pick a card और रिक्वेस्टेड रीडिंग है, Apke bete aur bahu apke bare me kya sochte hai। तो यहाँ Apke bete aur bahu आपको लेकर किस तरीके की सोच रखते हैं वही सब कुछ हम रीडिंग के थ्रू देखेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो पाइल बनाई है, जिसमें फर्स्ट पाइल है ब्लैक स्टोन, सेकंड पाइल है वाइट एंड ब्लू स्टोन। दोनों पाइल के ऊपर आपको मेडिटेट करते हुए अपनी एक पाइल चूज़ करनी है। जिनको पाइल चूज़ करने में परेशानी आ रही है वो पहले ध्यान से ये दोनों पाइल देख लीजिए, फिर अपनी आंखें बंद करें और इंट्यूशन से देखने की कोशिश कीजिए कि ये दोनों पाइल में से आपको कौन सी एक पाइल दिखाई देती है, वही आपकी पाइल रहेगी। ये एक जनरल रीडिंग है, सभी बातें सभी के साथ Rasonate नहीं करेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प दे रही हूँ, वहाँ जाकर अपनी पाइल देख सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। लाइव सेशन कुछ वक्त में फिर से स्टार्ट होंगे, उसके लिए थोड़ा इंतज़ार कीजिए। मेंबरशिप में आप ज्वाइंट हो सकते हो। ज्वाइन के ऊपर क्लिक करते ही आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो आप मुझे सपोर्ट करने के लिए भी मेंबरशिप में ज्वाइंट हो सकते हो। बहुत ही कम रेट है, इस वजह से कह रही हूँ। और आपके लिए पर्सनल रीडिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो पर्सनल रीडिंग में आप पार्टिसिपेट हो सकते हो। आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने पाइल वन चूज़ की है ब्लैक स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि Apke bete aur bahu apke bare me kya sochte hai। ये एक रिक्वेस्टेड रीडिंग है, आप भी रिक्वेस्ट कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हो। यूनिवर्स डिवाइन पर्सनल रीडिंग भी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो तो वो भी अब अवेलेबल है। पाइल वन जिस किसी ने भी चूज़ की है, डिवाइन यूनिवर्स बताइए उनके बेटे और बहू उनके बारे में क्या सोचते हैं। Page of swords, the tower, three of cup, ace of wands, ten of disc. Okay, two of swords, judgement, Ten of sword, ten की एनर्जी दोबारा आ गई है, सेवन ऑफ कप और लास्ट कार्ड है नाइट ऑफ सॉर्ड्स। ओके, यहाँ जो बॉटम टू डेक कार्ड आया है वो है दी चैरियट। तो यहाँ जो साइन आए हैं वो है Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn और कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो की भी एनर्जी है टेन परसेंट। तो यहाँ आपके बेटे और बहू आपके बारे में क्या सोचते हैं उसको लेकर पहले मैं आपके बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ। वो आपसे Rasonate होती है तो फिर आपको आगे की रीडिंग सुननी है। यहाँ आपके बारे में यही कहूँगी कि आप एक बहुत ही ओपन माइंडेड पर्सन हो, बहुत ही फ्रैंकली हो। आपको बहुत ही आसानी से अपने ही फैमिली के लोगों के साथ बातचीत करनी है, कुछ छुपाना नहीं है, कुछ चालाकियाँ नहीं है, बहुत ही सरल वे में, नेचुरल वे में सब कुछ कहना है, जो कुछ भी है वो दिखाना है, जो भी एक्सप्रेशन है वो कहने हैं। किसी भी तरह की एक छोटी-छोटी बातों को लेकर नोकझोंक करनी है, ऐसा भी आपका नेचर नहीं है। तो यहाँ आपके अंदर एक स्थिरता है, स्टेबिलिटी है कि घर का वातावरण शांत बने रहना चाहिए, इस तरीके की आपकी सोच है, जिसके चलते आप नेचुरल वे में सब कुछ लोगों को, अपने ही घर के परिवार के लोगों को देते हो। तो इस तरीके का आपका स्वभाव है, जिसके चलते ये जो आपसे Rasonate हुआ है। तो अब आगे सुनिए कि Apke bete aur bahu आपके बारे में क्या सोचते हैं। आपके बेटे का मानना आपको लेकर यही है, चाहे आप उनके कोई भी लगते हो, किसी भी तरह की आप फैमिली मेम्बर हो, लेकिन आपके बेटे का जो आपको लेकर जो एक स्वभाव है, सोच है, वो यही है कि जो भी है वो सब कुछ नेचुरल आप दिखाते हो। आपके बेटे को हर तरीके से आपका स्वभाव पता है, जिसको लेकर वो कभी भी उन्होंने आपको लेकर कुछ भी गलत तो यहाँ सोचा नहीं है। लेकिन जब से आ, उनकी वाइफ यानी कि आपकी बहू आई है, तब से उनकी राय पूरी तरीके से बदल गई है, जिसके चलते आपके बेटे और बहू की सोच आपको लेकर यही है कि आप जानबूझकर एक सरल वे दिखा रहे हो, जानबूझकर नेचुरल वे में दिखा रहे हो, लेकिन आपके मन में कई सारी ऐसी बातें हैं जो आपको चुभती भी है। बार बार उसको आप इग्नोर कर रहे हो, लेकिन हमें पता है कि आपके दिलो दिमाग में वो बात रहती है और कहीं ना कहीं वो कभी भी वो बात आप निकालोगे, छेड़ोगे और कहीं से भी कुछ भी ऐसा बड़ा बाउंडर खड़ा करोगे। इस तरीके की सोच है। आपके बेटे और बहू आपको लेकर एक विश्वास नहीं रहा है। यहाँ विश्वास की कमी नज़र आ रही है। विश्वास अब रिश्तों में रहा नहीं है।
Apke bete aur bahu को आपकी फैमिली के ऊपर भरोसा नहीं है और आपकी फैमिली को उनके ऊपर भरोसा नहीं है। जो दोनों पक्ष नज़र आ रहे हैं, एक ही पक्ष से मैं नहीं बातचीत कर रही हूँ। Apke bete aur bahu को अब आपके ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। आप अपने मुताबिक चलते हो, अपने मुताबिक अपनी लाइफ जीते हो, अपने मुताबिक ही, ही आपको सब कुछ करना है, दूसरों की राय नहीं लेनी है, दूसरों की किसी बातें नहीं सुननी है, आपको अपने मुताबिक ही अपना जीवन जीना है, वो हमें पसंद नहीं है। इस तरीके से Apke bete aur bahu की सोच है। और यहाँ आपको लेकर मैं यही कहूँगी कि आप हर तरीके से नेचुरल ज़रूर दिखा रहे हो, लेकिन फिर भी कहीं हद तक ये है कि कुछ बातें हैं जो नहीं कहनी चाहिए, इस तरीके की आपकी सोच है, जिसको Apke bete aur bahu या आपको लेकर ही गलत वे में ले, ले जा रहे हैं और उनकी सोच इस वजह से ही बदल रही है क्योंकि आप कहीं हद तक कुछ बातें हैं जो छुपाना ही पसंद करते हो, इस तरीके का आपका नेचर है। तो दोनों पक्ष को लेकर ही मैं कह रही हूँ कि Apke bete aur bahu आपको लेकर यही मानते हैं कि आप अपने मुताबिक जीवन जीने वाले इंसान हो, आपको अपने हिसाब से ही सब कुछ चाहिए, हमारे हिसाब से कुछ नहीं चाहिए, हमें अपने मुताबिक अपनी लाइफ जीनी है और आप बार-बार बीच में आओगे तो फिर हम अपने मुताबिक लाइफ नहीं जी पाएंगे। Apke bete aur bahu आपको लेकर ये भी मानते हैं कि आप खुद अपने बारे में कुछ अच्छा नहीं सोचना चाहते हो और हम अपने बारे में कुछ अच्छा सोचें तो आपको ये भी पसंद नहीं है। आपको हर तरीके से कर कसर चाहिए, पैसों की बचत करनी है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, इसमें पैसे ज़्यादा नहीं जाने चाहिए, मतलब ये सब कुछ आपको ज़रूर कहना ज़रूर है लेकिन खुद पालन नहीं करना है। तो आप बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो उनको आपकी बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। कभी-कभी आपका हाव भाव भी उनको इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ Apke bete aur bahu आपको लेकर कहीं हद तक जो सोच है उनकी वो पूरी तरीके से अब बदल रही है, क्योंकि अब दोनों साथ में हैं, तो अब दोनों ही साथ में है तो उनको भी अपनी फैमिली और अपने जीवन को आगे बढ़ाना है। तो बार-बार आपका जो इंटरफेरेंस है वो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो यहाँ है। उनको लगता है कि आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो, अपना ही पहलू रखते हो, अपनी ही नेचुरल चीज़ें दिखा रहे हो, अपने ही मुताबिक चलने के लिए बोल रहे हो, अपने ही रूल रेगुलेशन खड़ी कर रहे हो, अपने मुताबिक ही आपको हमारी लाइफ को भी चलाना है। आप जो सेलिब्रेट कर रहे हो वही हमें भी सेलिब्रेट करना है। आप जिस तरीके से अपने जीवन में आगे बढ़ा रहे हो उस तरीके से हमें भी आगे बढ़ना है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमें अपने मुताबिक अपनी लाइफ जीनी है, जो आप नहीं करने दोगे हमें पता है।
तो आप एक उनके सास ससुर हो तो वो इस तरीके से ही सोचते हैं। आप उनके माता पिता हो तो भी वो आपको लेकर यह भी यही सोचते हैं। तो वही है कि Apke bete aur bahu की जो सोच है वो पूरी तरीके से आपको लेकर आपके अगेंस्ट ही है, आपको लेकर ज़्यादा बुरा नहीं सोचते हैं, लेकिन उनको अपने मुताबिक लाइफ जीनी है। इस वजह से वो बड़े हो चुके हैं, उनके पंख आ गए हैं, उनको अपने तरीके से उड़ना है, चाहे वो गलत फैसले भी क्यों ना लो, लेकिन उनको अपने तरीके से लाइफ जीनी है, इस तरीके की उनकी सोच है। और ये आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई आपके ख़िलाफ़ जाए। आप नेचुरल रहते हो वो है, लेकिन आप थोड़े स्ट्रॉन्ग भी हो, आप थोड़े हुक्म भी चलाते हो, थोड़ा अपनी मनमानी भी चलाते हो, अपने मुताबिक भी लाइफ चलाने की कोशिश करते हो, वो उनको बिल्कुल बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। तो यहाँ आपके लिए जो बॉटम ऑफ the deck card आया है द चैरियट, वही पोजीशन है कि Apke bete aur bahu आपके बारे में यही मानते हैं कि आपकी सोच अलग है, हमारी सोच अलग है, तो दोनों मैच नहीं होती है तो हम आपके साथ आगे नहीं बढ़ सकते हैं, हमें अपने मुताबिक चलना है, आप अपने मुताबिक चलो। यहाँ आपने ब्लैक स्टोन चूज़ किया है, इसका मतलब भी यही होता है कि Apke bete aur bahu की जो पर्सनालिटी है वो भी स्ट्रांग है, और आपकी पर्सनालिटी की बात की जाए तो आपकी पर्सनालिटी भी स्ट्रांग है। इस वजह से यहाँ किसी भी तरह कुछ भी मैच होने वाला नहीं है। जब भी आप दो आप अपने फैमिली के साथ साथ में रहने की कोशिश करोगे तब मिसअंडरस्टैंडिंग ही होगी। थ्री ऑफ कप के साथ टेन ऑफ स्वॉर्ड है, मिसअंडरस्टैंडिंग ही होगी। Apke bete aur bahu आपको नहीं समझ पाएंगे और आप उनको नहीं समझ पाओगे। वो होगा क्योंकि आपकी पर्सनालिटी भी स्ट्रांग है और उनकी पर्सनालिटी भी स्ट्रांग है, तो दोनों साथ में नहीं रह सकते, दोनों साथ में नहीं आ सकते, वरना नोकझोंक और तकरार ज़रूर होगी और मिसअंडरस्टैंडिंग तो बहुत सारी क्रिएट हो चुकी है और आगे भी क्रिएट होगी। इस तरीके से ही होगा क्योंकि पर्सनालिटी जब स्ट्रांग हो तब मैचिंग नहीं हो पाता है। दोनों में से एक की जो एक पर्सनालिटी हो वो पूरी तरीके से थोड़ी एक जेन्युइन होनी चाहिए, वो यहाँ जेन्युइन होती हुई नज़र नहीं आ रही है, जिसके चलते सोच भी बदलेगी नहीं। यह है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने पाइल टू चूज़ की है वाइट एंड ब्लू स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि Apke bete aur bahu आपके बारे में क्या सोचते हैं। ये एक रिक्वेस्टेड रीडिंग है, आप भी रिक्वेस्ट कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हो। पर्सनल रीडिंग को लेकर सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप पर्सनल रीडिंग ले सकते हो। अब पर्सनल रीडिंग अवेलेबल है तो आप पर्सनल रीडिंग भी ले सकते हो। चलिए देखते हैं पाइल टू जिस किसी ने भी चूज़ की है, डिवाइन यूनिवर्स बताइए उनके बेटे और बहू उनके बारे में क्या सोचते हैं।
Five of swords, three of disc, V Y, king of wands, knight of cup, three of cup, nine of cup, temperance, four of wands, fool. Bottom of the deck हमारे पास है टेन ऑफ डिस्क। यहाँ जो साइन आए हैं वो है Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius permanent है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न की एनर्जी ट्वेंटी परसेंट है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी थर्टी परसेंट है। तो यहाँ कुछ बातें मैं आपको बताऊंगी आपको लेकर, वो आपसे Rasonate होती है तो आपको आगे की रीडिंग देखनी है। तो क्या Apke bete aur bahu आपके बारे में क्या सोचते हैं? यहाँ आपको लेकर मैं यही कहूँगी कि आप चीज़ों को संभालना बहुत अच्छी तरीके से आता है, वो यहाँ नज़र आ रहा है। बहुत ही सुलूकाई से उसको संभालना है, बहुत आसानी से गहरे वे में आगे बढ़ना है, बहुत अच्छी तरीके से रिश्ते बनाने हैं। फैमिली में जितने भी लोग हैं उनके साथ आपके रिश्ते अच्छे बनाने का आप ढोंग नहीं कर रहे हो, जैसे हो वैसे दिखाते हो। कभी गुस्सा आ जाए तो बोल भी देते हो, कभी आप शांति चाहते हो तो शांति ही, कभी आप जिस तरीके से दिखाना चाहते हो अपनी पर्सनालिटी को वैसे दिखाते हो। एक दोहरापन नहीं है या एक छलावा नहीं है, जो भी है आपके फैमिली के सामने ही है। गुस्सा है तो है, नाराज़गी है तो है, दुख व्यक्त करना है तो है, जो भी फीलिंग है, जो भी इमोशंस है आपके, वो आप अपने फैमिली के सामने दिखाते हो, आप अपने बेटे बहू के सामने दिखाते हो। वो उनको सच में पता है कि आप कैसे इंसान हो, जिसके चलते Apke bete aur bahu की जो सोच है वो मैं आपको बाद में बता दूँ। पहले आपको लेकर ये भी कहूँगी कि Apke bete aur bahu आपको लेकर बहुत ही जेन्युइन है, इतना मान लो। आपको लेकर ये भी मैं कहना चाहती हूँ कि आपका विश्वास, बिलीव खुद को लेकर बहुत अच्छा है, जिसको लेकर आप कभी भी इधर उधर नहीं होते हो। खुद को संभालना अच्छी तरीके से आता है, घर को संभालना अच्छी तरीके से आता है। एक आपकी एक सुलूकाई बहुत अच्छी तरीके से नज़र आती है। खाने को लेकर भी आप बहुत ही नेचुरल हो, बहुत अच्छे तरीके से आप खाना भी बनाते होंगे। ये जिस किसी की भी पाइल है, इसको खाना बनाना बहुत अच्छी तरीके से आता होगा।
आप एक मेल हो तो आपको सब कुछ व्यवस्थित रखना बहुत अच्छे तरीके से आता होगा। जो भी है नेचुरल है, एक दिखावा नहीं है, वो यहाँ नज़र आता है। तो अब आप आगे की रीडिंग सुनिए। ये जो मैंने आपको कहा है वो Rasonate हुआ है तो कि Apke bete aur bahu आपके बारे में यही मानते हैं कि आप जैसे हो वैसे हमारे सामने हो, आप हमारे ऊपर गुस्सा करोगे हम भी आपके ऊपर गुस्सा करेंगे, वो नेचुरल है। Apke bete aur bahu भी वो एक्सेप्ट करते हैं और आप भी वो एक्सेप्ट करते हो। रिस्पेक्ट देनी है वहाँ देनी है। तो एक रिश्ते में किसी भी तरह की एक पर्दा नहीं है, जो भी है वो सामने है। आपकी बात की जाए तो आपने अपने जीवन में बहुत सारी ऐसी ख़राब परिस्थितियाँ देखी है जिसके चलते आप अपने बेटे और बहू के सामने, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, आप उनके सामने जो जैसे भी हो वैसे रखते हो, जिसके चलते वो भी आपको बहुत ही बेटर तरीके से एक्सेप्ट करते हैं, जेन्युइन वे में एक्सेप्ट करते हैं। तो यहाँ Apke bete aur bahu की सोच आपको लेकर हर तरीके से यही है कि आप हमें समझते हो, हमारी कदर करते हो, हमें स्पेस देते हो, हमें समझने की कोशिश करते हो, हमारे लिए कुछ चीज़ें अफोर्डेबल रखते हो, फैसिलिटी देते हो। हमारा विश्वास डगमता डगमगाता है एक दूसरे के ऊपर और वो नेचुरल है। एक लगातार किसी के ऊपर विश्वास होना ये तो हो नहीं सकता है क्योंकि समय के साथ, हालात के साथ सब कुछ बदलता है। इस तरीके की सोच रखते हो और हमारे लिए बहुत कुछ करने के बारे में भी सोचते हो, हमें आगे बढ़ाने के बारे में भी सोच है आपकी। हमारे लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हो, हमारे लिए पॉजिटिव हो, हमारे लिए हर तरीके से मुमकिन कोशिश करना चाहते हो और ये हमें बहुत अच्छा लगता है। आप हमारी कदर करते हो, आप हमारी रिस्पेक्ट करते हो, हमें जीवन के पहलू को सिखाते हो कि जीवन में कैसे जीना है, जीवन में कैसे आगे बढ़ना है। और हम जो भी आपको दे रहे हैं वो दिल से दे रहे हैं, आपकी रिस्पेक्ट भी कर रहे हैं। तो Apke bete aur bahu आपको लेकर बहुत ही नेचुरल है, पॉजिटिव है, जैसे है वैसे आपके सामने है, किसी भी तरह की चालाकी नहीं है। पीछे से कुछ और सोच रहे हैं और आगे से कुछ और सोच रहे हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है। एक छलावा नहीं कर रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे हैं, आपको हर पहलू को लेकर वो जानते हैं, मानते हैं और कदर करते हैं। तो यहाँ आपको लेकर उनकी सोच हर तरीके से हर पहलू में अच्छी दिखाई दे रही है। एक बैलेंस नज़र आता है, ये भी बैलेंस का कार्ड है, ये भी बैलेंस है, तो बैलेंस है दोनों पक्ष को लेकर। मैं कह रही हूँ कि आप अपने तरीके से सही तरीके से रह रहे हो और आपके बेटे और बहू भी आपके साथ बहुत ही अच्छे तरीके से रह रहे हैं। तो दोनों ही पक्ष में एक दूसरे को लेकर फीलिंग है, भावनाएं हैं, कदर है, रिस्पेक्ट है, स्टेटस नहीं बीच में लाना है, पैसे है वो मिलकर सम, एक समझ कर चलाने हैं कि मुझे ही मेरे पास पैसे रखने हैं और उनको नहीं देने हैं, ऐसा भाव भी नहीं है। पैसों से एक बहुत ही खूबसूरत कीमती जो पल है वो नहीं खरीदे जा सकते। इस वजह से कीमती पलों को हम खोना नहीं चाहते हैं। इस तरीके से आपके बेटे और बहू की सोच है। तो यहाँ आपके बेटे और बहू बहुत ही ज़्यादा मैच्योर है, कॉन्फिडेंट है। उन्होंने बचपन से ही ऐसी परिस्थितियाँ देखी है जिसके चलते आपके बहू ने भी देखी है और आपके बेटे ने, मतलब आपने भी अपनी लाइफ में परिस्थितियाँ ऐसी देखी है और ये जो पर्सन है बहू, उसने भी अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियाँ देखी है जिसके चलते अभी वो आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपको समझते हैं, कदर करते हैं, इंसानियत की कदर करते हैं, फीलिंग की कदर करते हैं। पैसों को तवज्जो इतना ज़्यादा नहीं देना है कि हम एक दूसरे को लेकर फीलिंग ही भूल जाए, इंसानियत ही भूल जाए। यहाँ आपके लिए लास्ट कार्ड आया है द फूल। आप अपने तरीके से उनको स्पेस देते हो, फ्रीडम देते हो, वो उनको पता है और पसंद है, और आपके बेटे और बहू भी आपको स्पेस देते हैं, फ्रीडम देते हैं। तो यहाँ दोनों पक्ष की तरफ से एक दूसरे में एक संयोगता है, समझदारी है, सुलूकाई है। Bottom of the deck card है टेन ऑफ डिस्क। इसका मतलब भी यही होता है कि बांटना, जो भी हमारे जीवन में आए वो हमें मिलकर साथ में रहना है, मिलकर सब कुछ अच्छे तरीके से जीना है, जिससे एक बहुत बड़ी खाई ना पड़ जाए। तो आपके बेटे और बहू हर तरीके से पैसे को लेकर उनकी जो सोच है वो हर तरीके से साथ में बांटने की, साथ में रहने की है, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन में जो ख़राब पल देखे हैं जिसके चलते वो आपको लेकर कुछ भी गलत नहीं सोचना चाहते हैं। वो हर तरीके से आपको लेकर कदर करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं।
यहाँ आपने वाइट और ब्लू स्टोन चूज़ किया है, इसका मतलब भी यहाँ यही होता है कि Apke bete aur bahu आपको लेकर किसी भी तरह की एक कुछ कुछ भी नेगेटिव नहीं सोच रहे हैं, कुछ भी बुरा नहीं सोच रहे हैं। उन्होंने अपने जीवन में जो ये स्टोन की तरह परिस्थितियाँ मरोड़ती हुए देखी है, बदलती हुए देखी है, तकरार से देखी है, नोकझोंक से देखी है, बहुत ही गहराई से ख़राब परिस्थितियाँ देखी है, जिसके चलते उनका स्वभाव आपको लेकर रिस्पेक्टफुल है। वो हर तरीके से जीवन में फीलिंग, इमोशंस, इंसानियत को ज़्यादा तवज्जो देते हैं, क्योंकि उन्होंने पहले आगे की लाइफ में, पास्ट की, अपनी अभी की ही लाइफ में बहुत कुछ इमोशन से नहीं देखा है। एक झूठा झूठा छलावा देखा है, मक्कारी देखी है, धोखा देखा है, लेकिन प्यार नहीं देखा है, बेहतरीन पल नहीं देखे हैं एक दूसरे के साथ बांटने की। इस वजह से Apke bete aur bahu आपको लेकर किसी भी तरह कोई भी नेगेटिव सोच नहीं रखते हैं। वो आपके साथ हर तरीके से मिलजुल कर रहना चाहते हैं, एक दूसरे को लेकर पॉजिटिव रहना चाहते हैं, एक दूसरे को लेकर अच्छा ही सोचना चाहते हैं, एक दूसरे के सामने गुस्सा भी हो, तकरार भी हो, नोकझोंक भी हो, वक्त और हालात के साथ एक दूसरे की केयर भी करनी है, ख्याल भी रखना है, सब कुछ बेहतरीन नॉर्मल वे में होना चाहिए, एक बीच में पर्दा नहीं होना चाहिए। इस तरीके की उनकी सोच है। यह reading do like, share, subscribe and comment. Love you, bye.